तो देखिएगा, आज हम अपने calculator में कुछ एक फंक्शन है जिसे हम बोलते हैं जीटी, इस फंक्शंस का यूज़ देखेंगे कि इस फंक्शंस का यूज़ क्या होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, आपको यहाँ पर वैल्यू दी गई थ्री इंटू फाइव तो फिफ्टीन और फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव। आपको फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव याद रखना होगा, उसके बाद आप फिफ्टीन ऐड करेंगे प्लस ट्वेंटी फाइव ऐड करेंगे, देन आप वैल्यू निकाल पाते हैं। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस एक ही बार में इस पूरे फंक्शन को करने की कोशिश करेंगे। तो थ्री इंटू फाइव आपका क्या होता है, फिफ्टीन, इक्वल दबाया फिफ्टीन आ गया। अगेन हमें प्लस साइन या कुछ भी नहीं ऐड करना है, हमें क्या करना है, फाइव इंटू फाइव निकालना है। और जब हम फाइव इंटू फाइव निकालेंगे, इक्वल टू करेंगे, तो हमारे पास कुछ वैल्यू आएगी ट्वेंटी फाइव। साइड में यहाँ देख रहे होंगे आप, यहाँ पर जी टी एक साइन लिखा आ रहा है। अगर मैं जी टी दबा देता हूँ तो इसका मतलब क्या है, जो पुरानी वैल्यू सारी ली गई थी उन सभी का समेशन फोर्टी निकल के आया। ये ट्रिक्स आपकी माइनस वाली वैल्यू के लिए नहीं होगा, प्लस माइनस का झोल होगा। उसके लिए हम अलग से एक ट्रिक्स देखेंगे वो किस तरीके से है, उसके लिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you.